हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Guldasta में आपका स्वागत है। आज मैं हमारे mithila में sankranti के अवसर पर बनने वाला स्वादिष्ट tilwa बनाने जा रही हूँ। इसके लिए मैं आधा किलो til, 250 ग्राम gud और 100 ग्राम moongfali ली हूँ। moongfali की मात्रा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से, या अगर आपको moongfali नहीं पसंद है तो moongfali को आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ सबसे पहले हमें moongfali भून लेना है, तो इसके लिए मैं गैस ऑन कर ली हूँ और थोड़ा सा गर्म होने के बाद मैं moongfali भूनूंगी। moongfali हमें चलाते हुए ही तेज़ आंच पे भूनना है, इसे हमें छोड़ना नहीं है, नहीं तो हमारा moongfali जल जाएगा। तो आप भी यहाँ ध्यान रखें कि moongfali को लगातार आप चलाते हुए ही भूनें और हल्का सा इसका छिलका ब्राउनिश हो जाता है और एक आप इसमें से एक चिट-चिट की आवाज़ भी आने लगती है, तो आप समझिए कि आपका moongfali भून चुका है। तो इसी तरह आप भी लगातार इसे चलाते हुए ही भूनें। अगर आप इसे छोड़ देंगे तो वो जलने लगता है एक साइड से, तो इसीलिए कंटिन्यूसली चलाना है हमें। अब ये हमारा moongfali लगभग भून चुका है, क्योंकि इसका छिलका आप देख रहे हैं हम हरा हल्का सा ब्राउन हो चुका है। तो ये हमारा moongfali भुन चुका है पूरी तरह से, आप देख रहे हैं इसका छिलका। इसी तरह यही कलर होना चाहिए आपके भी moongfali का। अब इसे मैं थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। ठंडा होने के बाद ही हमें इसका छिलका मैं इस तरह से हाथ से थोड़ा सा रगड़ के निकाल लेना है। ये ले ये छिलका आपका तभी निकलेगा जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। ठंडा होने से हल्का सा एक क्रिस्प हो जाता है और फिर आप आसानी से इसे इस तरह से छिलका इसका सारा हमें निकाल लेना है। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि ये सिर्फ इसको या तो मुझे हमें साबुत रखना है या इसके सिर्फ दो टुकड़े ही हमें करने हैं, इसको हमें कूटना नहीं है। तो इसलिए आप आराम से इसे हल्के हाथों से धीरे-धीरे सारे छिलके निकाल लें और इसके छिलके को आप साइड कर लें, moongfali के दाने अलग कर लें। ये देखिए हमारे सारे छिलके moongfali के हट चुके हैं। मैंने इसको साफ कर लिया है इसे और इसको सिर्फ दो ही टुकड़े मैं की हूँ। इसको कूटना नहीं है, बस हाथ से ही आप थोड़ा सा जोर से इसे प्रेस करेंगे तो ये दो टुकड़े हो जाता है, या आप साबुत भी रख सकते हैं इसको, लेकिन इसे कूटे नहीं। इसका ना तो दरदरा कूटना है ना ही पाउडर बनाना, ये ऐसे ही रहना। अब हमें til भुनना है, तो इसके लिए मैं कढ़ाई गर्म कर ली हूँ। अब यहाँ पर हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है, तो ये आप ध्यान रखें कि til हमें ड्राई भूनना है। til को भूनते समय ही इसमें किसी ऑयल या घी का हमें प्रयोग नहीं करना है, हमें ड्राई ही til भूनना है और लगातार चलाते हुए ही भूनना है, इसको हमें छोड़ना नहीं है, क्योंकि til का जो छिलका होता है बहुत ही सॉफ्ट होता है। अगर हल्का बहुत ही पतला सा होता है, अगर थोड़ी देर के लिए भी आप छो-, छोड़ेंगे तो वो साइड पूरी तरह से जल जाएगा। तो इसीलिए आप इसको कंटिन्यूअसली इसको चलाते हुए आराम से, लेकिन भुने आप तेज़ आंच पर ही। और आपको देखेंगे कि थोड़ी देर बाद ही ये हल्का सा ब्राउन सा होने लगा है, ये आपको अभी दिख रहा होगा यहाँ वीडियो में।
कि ये हल्का सा ब्राउन होने लगा है और एक हल्की अच्छी सी एक खुशबू इसमें आने लगती है। तो आप समझ लीजिए कि आपका तिल ये पूरी तरह से हो चुका है। और इसी तरह से हल्का सा आपको एक भूनते हुए एक छोट चिट चिट की आवाज़ भी सुनाई देगी, तो उससे भी आप पता कर सकते हैं कि आपका तिल का कंप्लीट हो चुका है भुनना। तो अब लगभग हमारा ये तिल भुना चुका है, तो अब मैं इसे निकाल लूँगी। ये देखिए हमारा पूरा तिल भुन चुका है। एक या दो दाने को लेकर आप प्रेस करें तो टूट जाएगा, यानी कि ये पूरी तरह से हमारा हो चुका है। तो अब हमें यहाँ अपना तिलवा के लिए गुड़ का पाक बनाना है। तो यहाँ गैस मैं ऑन कर ली हूँ और कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। इसमें अब हमें, चूँकि मेरा गुड़ है 250 ग्राम, तो यहाँ मैं 250 एम एल पानी डालूँगी। और जब हल्का सा पानी हमारा गर्म हो जाता है तो इसमें हमें अपना गुड़ डाल देना है। गुड़ डाल करके और अच्छे से उसे पिघलने तक हमें पहले चलाते हुए हल्का हल्का और पकाना है। गुड़ आपको भी ध्यान रखना है कि आप गुड़ पाक बनाने वाला, laddu बनाने वाला गुड़ ही ले, स्पेशल गुड़ आता है इसके लिए, तो वो आप बाज़ार में बोल करके ले सकते हैं कि उन्हें laddu वाला गुड़ ही चाहिए। इसका हमारा गुड़ यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्का सा सफ़ेद कलर लिए हुए है, लेकिन ये हल्का सा ब्राउनिश कलर में भी आता है। तो आप, लेकिन गुड़ एक ही रहता है, laddu वाला गुड़ आपको कहना है। यहाँ पर धीरे धीरे चलाते हुए आप देख सकते हैं हमारा गुड़ तो पूरा पिघल चुका है, लेकिन अभी तक हमारा ये पाक हुआ नहीं है। फिर भी कलर चेंज हो रहा है, धीरे धीरे आप ब्राउन सा कलर होता जा रहा है। तो आप देख सकते हैं कि इसको हमें एक दो बार बीच में चेक करते रहना है कि हमारा पाक बनाया नहीं। तो उसके लिए हम क्या, हमें एक छोटे से कटोरी में मैं पानी ले ली हूँ। ये देखिए पानी में पूरी तरह से गुड़ का जो ड्रॉप मैं गिराई थी वो घुल गया, यानी कि अभी ये हमारा पाक नहीं बना है। तो इसे हमें और थोड़ी देर के लिए चलाना है और फिर से हमें दोबारा तिबारा भी देखना पड़ सकता है कि हमारा ये पाक हमारा बनाया नहीं। ये देखिए हमारा पाक बिल्कुल तैयार हो गया। इसी तरह से बिल्कुल ड्रॉप गिरे और वहीं पे ड्रॉप बिल्कुल बन जम जाना चाहिए। तो ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल जम चुका था, यानी ये हो गया है। हमें प्रेस करके देख लेना होगा इसी तरह से। अब मैं यहाँ पे गैस ऑफ कर ली हूँ और अब इसमें हमें हमारा तिल और moongfali मिक्स कर लेना है। लेकिन अभी हम कढ़ाई को चूल्हे से नीचे नहीं करेंगे ताकि थोड़ी सी उसको गर्मी मिलती रहेगी। हमारा चूल्हे का बर्नर गर्म है अभी, और इससे अच्छी तरह से हमारा जो मिक्स करना है हमें तिल और हमारा moongfali वो मिक्स होगा। क्योंकि अगर हम चूल्हे से भी उतार लेंगे कढ़ाई को तो हल्का सा वो ठंडा हो जाएगा, तो ये अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा।
ये देखिए हमारा अच्छी तरह से moongfali और तिल गुड़ के साथ मिक्स हो चुका है। तो अब हमें यहाँ पर कढ़ाई को नीचे उतार लेना है और इसे लगभग दो से तीन मिनट तक के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। उसके बाद हम इसका Tilwa बनाना शुरू करेंगे। हल्का सा हाथों में पानी लगा करके इसे इसका laddu बना लूँगी। पानी आपको बस एक बूंद हाथ में हल्का सा टच करके सिर्फ दोनों हाथों में मल के और इसको अच्छे से laddu बनाना है। बस जिस तरह से मैं हल्का सा एक उंगली से पानी टच करती हूँ सिर्फ और हाथों में लगा करके बनाती, ताकि गुड़ की जो चिपचिपाहट है वो हाथों में हम नहीं रहे। बस इतना ही ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा पानी नहीं लेना है। और यहाँ पे आपको ऑयल भी नहीं लगाना है हाथों में, ये आप ध्यान रखिए। यहाँ कोई भी तेल वगैरह नहीं हमें हाथों में लगाना, बस हल्का सा जिस तरह से मैं थोड़ा सा टच करती हूँ पानी को। कोई भी शेप अपने हिसाब से दे सकते हैं। अगर घर में छोटा बच्चा है तो आप इसे स्टार का शेप या जो भी आप इसे पॉसिबल हो बनाना तो आप अच्छे से बना बनाएं उसका। तो शेप आप मन चाहा इसको दे सकते हैं आराम से। ये देखिए मैं यहाँ पे स्टार बना कर दिखलाती हूँ। तो इस तरह से भी आप जो भी आपका इच्छा हो, जो भी आपको अच्छा लगे उस तरह का शेप आप यहाँ बनाएं। और इसको बनाते हुए आराम से बनाएं इसके सारे laddu को। ये देखिए अब जब आप बनाते रहते हैं तो लास्ट में थोड़ी देर के लिए अगर आपका मिक्स ठंडा हो जाए तो लगेगा कि नीचे वो चिपक गया है इस तरह से। तो यहाँ पे आप क्या करें, तुरंत कढ़ाई को गैस पे चढ़ाएं, आंच तेज करें और बस जैसे ही कढ़ाई आपका गर्म होगा वो अंदर से फिर से आपका गुड़ पिघल जाएगा और आपका मिक्स जो है वो कढ़ाई को छोड़ने लगेगा। ये मैं आपको इसलिए दिखला रही हूँ ताकि अगर आप लोगों से कभी ऐसा ये हो जाए ठंडा और चिपक जाए तो आप ये इजीली इसको निकाल करके फिर से उसका laddu बना लें। ये देखिए जैसे ही कढ़ाई गर्म हुआ, ये जो भी ठंडा होने से चिपक गया था हमारे कढ़ाई में मिक्स तिल वाला, वो सारा फिर से निकल गया। तो इसी तरह यही करना है, बस गैस मैं ऑफ कर दी, हो गया। ये हल्का सा गर्म हुआ, हमारा निकल गया सारा मिक्स। अब इसे हमें हमें निकाल करके फिर से इसका हमें इसी तरह से हाथों में पानी लगाते हुए बना लेना है। ये देखिए हमारा Tilwa पूरी तरह से सारा बन के तैयार हो चुका है। इसी तरह से आप भी बहुत सारा शेप बना सकते हैं जो भी आपको इच्छा हो। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कर लीजिए, चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल को हिट कर लीजिए ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो आप भी इस तरह से ज़रूर बनाएं, खाएं और हमें कमेंट कर बताएं कि आपको कैसा लगा। मुझे उम्मीद है आपको अब पसंद आया होगा वीडियो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टेस्ट के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू।